कि एलो एप्रिवान एड वेलकाम बैक तो दे चैनल आप सब का चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है मित्रो यूट्यूब पर श्रीनिदी बुरिकर सी इंटर्मिडिट चैनल को ढूंडिए सब्सक्राइब करिए वीडियो को देखिए और शेयर जरूर करिए ठीक है चलो तो चैनल में उसमें बहुत सारा नॉलेज बेस हमारे लिए तयार है लेकिन उस नॉलेज बेस के अलावा भी ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं जो हमें हमारे आर्टिकल शिप ट्रेनिंग के दौरान और चार्टर अकाउंटन बनने के बाद या फिर अगर आप चार्टर सारा अधर नॉलेज बेस भी काम में आने बाला है तो उसी नॉलेज बेस को तयार करने के लिए आप लोगों को कुछ चीजों से अवेर कराने के लिए हम लोगों ने यानि मैंने यह आर्टिकल ऑनलाइन आर्टिकल शिप ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया है अब यहा चलता हूँ आज के वीडियो के मुद्ध के ऊपर के तो हमारा आज का मुद्ध है मित्रों हमने शुरू किया था इंकम टैक्स के चालान से तो इंकम टैक्स में कौन से चालान्स होते हैं जिसका यूज करके हम direct taxes का payment कर सकते हैं ये हमने इसके पहले वाले वीडियो में देखा था तो हमने क्या किया था एक complete sheet तयार की थी एक file तयार की थी जिसमें हमने combinedly सारे income tax challenge का data जो हमारे काम का है preliminary याने primary data वो सब एक जगा पे complete कर लिया था तो वहाँ से हमें पता चला मित्रो कि कुल मिलाकर income tax में एक दो तीन चार पांट छे और साथ कुल मिलाकर साथ challenge sorry और ये आठ कुल मिलाकर आठ challenge हमारे income tax में याने direct taxes में होते है income tax की challenge उनकी series जो होती है वो हमेशा शुरू होगी ITNS से ठीक है और हमने ITNS 280, ITNS 281, ITNS 282 उसके बाद ITNS 283, ITNS 284 इसी तरीके से series में 285, 286 and 287 तक हम लोगों ने ये सारे के सारे challenge का basic data पढ़ा था अब इस वीडियो में हम लोग discussion करने वाले है challenge 1 याने ITNS 280 के बारे में ITNS 280 होता है मित्रो income tax का चालान याने इसका use करके हम लोग income tax का payment कर सकते है अब इसमें आप देखो ITNS 280 में आपको एक category मिलेगी जिसमें लिखा हुआ रहेगा tax applicable याने ITNS 280 का use करके आप लोग ये दो प्रकार के taxes को pay कर सकते हैं पहला रहेगा आपका code 0020 जो है income tax on companies याने corporate tax income tax on companies याने जो भी companies the companies at 2013 के under registered है वह वाली legal entities और दूसरा code आपका रहेगा 0021 जो है income tax other than companies याने जो legal entity होती है अगर आप companies के लिए tax भर रहे हो तो ये code आपको tick mark करना पड़ेगा और अगर companies के अलावा कोई भी other entity हो गई sole proprietor partnership firm एकसेटर जितनी भी दूसरी entities है वह select करना पड़ेगा आपको ये वाला code ठीक है तो पहली step क्या करोगे आप अगर income tax ना payment करना है तो आप ITNS 280 select करोगे proper code select करोगे इसमें से जो भी आपकी entity रहेगी उसके बाद next step आपका रहेगा type of payment अगर आपकी entity company है या आपकी entity other than company है तो किस तरीके का कौन से type का payment कर रहे हो वह select करना पड़ेगा क्या आप advance tax पे कर रहे हो या आप self assessment tax पे कर सकते हो या आप tax on regular assessment पे कर सकते हो sir tax का payment है tax on distributed profits of domestic companies and tax on distributed income to unit holders याने ITNS 280 का use करके हम लोग इन दो entities के tax pay कर सकते हैं income tax department को इन categories में advance tax, self assessment tax, tax on regular assessment, sir tax, tax on distributed profits of domestic companies याने dividend tax जो हता है dividend distribution tax and tax on distributed income to unit holders तो एक दो तीन चार पाच छे चे प्रकार के tax का payment हम ITNS 280 को use करके कर सकते हैं यह basic बात हो गई ITNS 280 की अब मैं आपको लेके चलता हूँ actual ITNS 280 का जो physical form होता है जो printed form होता है वो online digital वाला form में आपको नहीं दिखा रहा हूँ है हम लोग printed form के उपर से आपको पढ़ाएंगे क्यों क्या होता है कि जो भी आपका payment रहेगा ITNS 280 का वो आपको income tax e-filing के portal पर जाना पड़ेगा वहाँ पर अपने account details डालके याने pancard और password डालके login करना पड़ेगा फिर वहाँ से select करना पड़ेगा type of payment और फिर यह सारी procedure सेम रहेगी तो वो क्या होता है privacy breach होती है अगर मैं आपको किसी का account दिखाऊंगा या मेरा खुद का income tax का e-filing का account दिखाऊंगा तो उसमें इसी बहुत सारी sensitive information आपको दिख जाएगी जो मेरी private information या किसी और व्यक्ति की private information है इसलिए हम लोग digital form को नहीं दिखा रहें अब आप कह सकते हो कि सर आप उसे sensor कर दो लेकिन उसमें होता क्या है कि उसमें मेरा edit करने का काम बढ़ जाता है ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे आपको जो physical form है उसमें आप उससे आपको समझा देंगे क्यूंकि physical form fill up करने म और digital form fill up करने में steps और data का जो input है जो data के fields है वह identical है उसमें बहुत ज्यादा फरक्त नहीं पड़ेगा यह आपका printed paper पर फॉर्म रहेगा और जो आप online payment करोगे वह आपको ई-portal पर जाके payment करना पड़ेगा और वैसे भी जो नई generation है याने जो आप लोग हो वह हमेशा take savvy होती है तो आप लोगों को ज़्यादा technology के बारे में ज्यान देने की ज़रूरत नहीं है यू नो हाँ टू यूज टेक्नलोजी एक बार अगर पेमेंट कर दोगे चालांज हो जाएगा फिर आपको पता चल जाएगा कि payment की process कैसी है ठीक है इसलिए मैं digitally ज्यादा उसको importance ना देत पहले उन्होंने यहाँ पर बता दिया क्या बताया है हमें यहाँ पर important चीज़ प्लीज नोट प्लीज सी नोट्स ओवर लिफ बिफोर फिलिंग अप दा चालान याने यह जो नोट्स है इनको पहले पढ़ लेना चालान फिलप करने से पहले इन सारी चीज़ों को पढ़ ल हमेशा सारे के सारे चालान जो है नंबर जो है आपको वह यहाँ पर दिखेगा तो आपका चालान नंबर है ITNS 280 फिर आपको सेकंड वाला फिल्ड भी लेगा जो रहेगा आपका टैक्स एपलिकेबल यहाँ पर क्या लिखा हुआ है टिक वन याने इन दोनों एंटिटी में स कोई एक ours के लिए आप पेमेंट कर सकते हो इसका मतलब क्या हुआ QE此 यह जो चालान है इसमें केवल आपेकी एंटीटी के बारे में टैक्स पही कर सकते हो और केवल सिंगल टाइप ऑफ पेमेंट कर सकते हो यानिंग अप एक ही चालान में एडवानस पैमेंट भी स्पा तो यह फिजिकल फॉर्म का एक आपको रहेगा डिजिटली भी आपको एक ही ऑप्शन सिलेक करने देगा अगर आपको दो तीन टैक्स के पेमेंट करने तो आपको दो तीन बार ट्रांजक्शन को इनिशियेट करना पड़ेगा यह बेसिक चीज यह आपको ध्यान में रखनी ह फिर आप क्या होगे Apakah आपको पता चल गया घर आपने देख लिया कि आपकी कौन सी है क्या आप Camp or the information के लिए इंकम टैक्स पे कर रहेो उसह साब से आपको अपनाップर क्रोगे जो भी मिया वोत प्लूम यहाप टिक मार्र ना है फिर आप क्या लिखोगे कि आप tax कौन से assessment year के लिए pay करने वाले हो तो अभी current हमारा financial year कौन सा शुरू है 1 April 2024 से लेकर 31 March 2025 तक का तो अगर इस साल का हमे self assessment tax पे करना है या advance tax पे करना है तो 2024-25 का assessment year जो है वो रहेगा 2025-26 तो इस तरीके से जो आपके लिए applicable है that means जो आपके entity के लिए applicable है वो assessment year आप fill up करोगे तो हमारा field number 1, field number 2 और field number 3 यह तीन चीज़े हमने देख लिए चाला दने फिर next information आपको provide करनी है number 4 पर permanent account number ठीक है जो भी आपके entity का pan number होगा वो आप इन boxes में capital letters में एक box में एक ही letter आपको लिखना है इस तरीके से fill up करोगे फिर आपके pan card के उपर आपके entity का जो नाम होगा वो आपको लिखना है as it is जो भी pan card पे capital letters में होगा capital letters में small letters में होगा small letters में जिस तरीके से pan card पे छपा हुआ है उसी exact तरीके से आपको यहाँ पर full name लिखना है जो उसके बाद next data field अगर आपका match नहीं होता है यह तो हो सकता है कि चालान reject हो जाए तो इसलिए जब भी आप pan card की information code करते हो तो as it is 100% same आपको information वहाँ पे देनी पड़ेगी फिर next data field आती है हमारी complete address with city and state तो यहाँ पर आपको हमेशा अपना updated address डालना है ताकि income tax से जो भी communication आपको आएगा वह आपके updated current address पे उपर आएगा और आपको यह ensure करना है कि आपके आधार का address और आपके pan card का registration किया था आपने तब जो address दिया था उसके बाद आपके e-filing portal पे जो address आप इसने डाला हुआ है profile में यह तीनो एड्रेस सेम रहे अगर यह तीनो एड्रेस सेम नहीं है तो आपके account में या आपके pan card पर कुछ problems आ सकते है with respect to communication with income tax department तो यह तीनो जगा पे address हमेशा identical रखना है हमेशा updated रखना है तो आपने पूरा address भी यहाँ पर single box में single letter लिखना है सारा का सारा capital में लिखना है उसके बाद आप अपना contact number जो आपका current contact number है mobile number जो आपने pan card registration में दिया था जो आपने आपके e-filing account में डाला हुआ है और जो आप अपने ITR में fill up करोगे वही phone number आपको यहाँ पर देना पड़ेगा उसके बाद आपके city का जो पिन कोड होता है जो area का पिन कोड होता है वो फिर हो गया हमारा यह basic information यहाँ पर मैं numbering करी देता हूँ ना यह field number 1 field number 2 field number 3 यह number 4 पांच 6 छे data fields में हमने data fill up कर दिया अब हमारा sorry 6 के बाद आपका आता है यह 7 और यह हो गया आपका 8 आठ जगा पर data हमने fill up कर दिया है अब हमारा next आता है number 9 जो है type of payment यहाँ पर केवल एक ही category आपको select करनी है आप 2-3 category select करके ऐसा payment नहीं कर सकते एक चालान आपको यह पूरा का पूरा एक चालान आपको use करना पड़ेगा केवल एक ही category के लिए अगर एक से ज़्यादा category में आपको taxes pay करने है तो separate चालान fill up करना पड़ेगा और submit करना पड़ेगा पर टाइप और डिपेंडिंग आपको कौन से टाइप का पेमेंट करना है advanced tax है self assessment है tax on regular assessment है सर-tax है tax on dividend tax on distributed profits of domestic companies है या फिर tax on distributed income of unit holders है इन छे काटेगरी में जिस टाइप के पेमेंट आप करने वाले हो उस बॉक्स में आपको टिक मार्क करके छोड़ देना है ठीक है यह हो गया आपका डेटा एंट्री नमबर 9 फिर आने वाला है आपका डेटा एंट्री का बॉक्स नमबर 10 यह वाला जो पोर्शन है यह बैंक के काम का रहेगा ठीक है इसमें आपको कुछ भी करना नहीं है यहाँ पर बैंक का सील रहेगा इसको आपको छोड़ देना है ठीक है नंबर 10 में जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको आपके क्या क्या आप पेमेंट करने वाले हो और उनका टोटल कितना है यहांपर लिख देना है उसके बाद जितना भी आपका टोटल आएगा for example अगर आपका टैक्स का पेमेंट आता है दो लाक रुपे या एक लाक रुपे तो आपको यहाँ पर यूनिट टैन्स हंड्रेट थाउजंड टैन थाउजंड लाक्स ऐसा लिखना पड़ेगा for example अभी जैसे मेरा एक लाक रुपे में टैक्स का पेमेंट आता है तो यहाँ पर यूनिट में कितना है जीरो टैन्स में कितना है जीरो फिर यहाँ पर थाउजंड में कितना हंड्रेट यूनिट टैन्स हंड्रेट में क्या है जीरो यूनिट टैन्स हंड्रेट थाउजंड मे थाउजंड में क्या है 00 और लैक तो इस तरीके से आपके ये एक लाख रुपे का रिप्रेजेंटेशन आपको यहाँ पर करना पड़ेगा थोड़ा पॉम्प्लिकेटेड है यह लेकिन अब इंकम टैक्स ने हमें ऐसा दिया है तो हम वैसा ही करने वाले हैं ठीक है एक दो तीन चार पांच याने एक लाख रुपे यहाँ पर रिप्रेजेंट हो गए तो इस तरीके से आपको यूनिट टेंस अंडरेड थाउजंड लैक्स और करोर्स में यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन टैक्स का देना है यह बेसिक चीज आपको समझ गई ठीक है फिर फिल्ड नमबर ग्यारा की तरफ हम चलते हैं फिल्ड नमबर ग्यारा में हमें क्या लिखना है पेड इन कैश और डेबिट टू काउंट यह चेक नमबर यानिए आप रिटी जीस कर रहे हो या फिर चेक दे या फिर कैश में दे रहे हो तो कौन से मोड से पेमेंट कर रहे हो वहाँ पर आपको टिक करना है बाकी दोनों काट देना है ठीक है अगर चेक है तो चेक का नमबर यहाँ पर लिखो चेक में कौन सी डेट है वहाँ पर लिखो पेमेंट की डेट हो वह सेम होनी चाहिए फिर जो भी व्यक्ति आपका tax deposit करने जाएगा उसका वहाँ पर signature होना चाहिए इस box में तो यह basic information आपको 11 में अब यह सारी चीज़े मैंने एक ही इसमें कर ली ठीक है यह आपका box number 11 हो गया अब नीचे आती है अब यहाँ तक का जो भी आपका information आपने fill up की है यहाँ तक की जितनी भी आपकी information आपने fill up की है फिल नंबर 11 तक की वो bank के लिए important है अब नीचे की जो receipt है वो आपको रखनी है यानि वो आपको फाड नी पड़ेगी ठीक है तो वो फाड आपको proper cut करके आपके पास रखनी पड़ेगी उसको भी similar format में आपको fill up करना है क्या- counter foil में पैन नंबर डालोगे ठीक है receive from जो जिस व्यक्ति ने deposit किया या जिस व्यक्ति के नाम पर यह पैन नंबर पैन काड पर जिस व्यक्ति का नाम है उस व्यक्ति का नाम यहाँ पर लिखना है similarly check number ठीक है कितने रुपे का आपने दिया amount in rupees and drawn on bank और यहाँ पर branch का नाम आप को लिख देना है ठीक है और फिर जो उपर में यहाँ पर हमने टिक मार्क किया था यह वाली fields पर वह similar fields हमें यहाँ पर नीचे हमारे reference के लिए टिक मार्क कर देनी है ठीक है on account of company है या other than company है जो भी applicable होगा वहाँ पर टिक करोगे other को scratch करके काट दोगे ठीक है क्योंकि यहाँ पर जो आपने लिखा हुआ है न जिस बॉक्स में आपने टिक किया है वह similar advance tax bracket में 100 वैसा ही आपको similarly यहाँ पर लिखना है यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा assessment यह जो हमने यहाँ पर ऊपर में लिखा था सिब सेम assessment यह आपको लिखना है अभी आपका final हो गया है फिर आप यह पूरा का पूरा data fill up करके जब bank में यह submit करने जाओगे याने specially designated banks होती है उनी banks में जाकर आप इस tax का payment कर सकते हो हर एक bank tax का payment accept नहीं करेगी तो आपको वह देखना पड़ेगा कि कौन से branches में tax का payment income tax का payment accept होता है ठीक है तो यह सारा का सारा data fill up करके आप जाओग bank खुद रखेगा वहाँ पर भी सील लगेगा और जो कॉपी आपको देने वाले हैं वहाँ पर भी आपके bank का सील मारके याने यह सील रिप्रेजेंट करेगा कि हाँ उसने चेक कर लिया है यह एक्स फिजिकली एक्सेट हो गई है अब वह फिजिकली इस एक्सेट किये गए काउंटर फाइल को अपने सिस्टिम में जब अपलोड करेगा तब आपको पेमेंट हो जाएगा इस अब जैसे कि हमने यहाँ पर चेक सिलेक किया है ठीक है तो यहाँ पर इस चालान के साथ आपको जोड़ना पड़ेगा चेक प्रॉपरली फिलप किया हुआ उसमें भी अम जाके सब्मिट करो कि किसी ब्रैंच में तो आपको चेक देना पड़ेगा या कैश देनी पड़ेगी इस चालान के साथ ठीक है तो दो चीज़े हमेशा जाएगी चालान चेक चालान और चेक या फिर चालान और बैंक अकाउंट से अगर आप पेमेंट करते हैं तो उस तरी चालान for each type of payment यहाँ पर आप एक चालान केवल एक ही केटेगरी का payment यूजS करने के लिए पे करने के लिए यूजS कर सकते हो थीक कहे अगर आपको एडवन्स अगर आपको टैक्स और यह भी देना है तो आपको दो सेपरेट चालान भरनी पड़ेगी और सब्विट करनी पड़ेगी एक चालान में एक ही टरीके का टैक्स का पेमेंट होगा उसके बाद पॉइंट नमबर टू क्या कहता है प्लीज नोट याने विदाउट पैन नमबर दिये आपका चालान एकसेप्ट नहीं होगा टैक्स का पेमेंट नहीं होगा इनकम टैक्स का सारा डेटा पैन नंबर से ही चलता है फिर तीसरा नोट क्या कहता है प्लीज नोट दाट कोटिंग फॉल्स पैन में अट्रैक्ट पेनल्टी औफ रूपीज 10,000 ऐस पर सेक्शन 272 बी ओफ इनकम टैक्स आट 1961 तो यहां से आपको इनकम टैक्स आट के पेनल्ट बेसिक पता चल गई क्या कहीं पर भी अगर टैक्स पेमेंट करते वक्त भी टैक्स पेमेंट करते वक्त अगर आपने गलत पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन दी तो पैन कार्ड में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है पैन नंबर होता है आपका नाम होता है डेट आप करोगे तो अपना सारा डेटा प्रॉपरली प्रोवाइड करना उसके बाद नोट नमबर चार क्या कहता है प्लीज नोट देपोजिट तो अपील फीज दाट टू प्लीज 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 अब यहां पर यह कहता क्या है कि जब अगर आपको अपील की फीज डिपोजिट करनी है यानि आपका इंकम टेक्स में केस लगा वो केस का डिसिजन आया फिर आपने अपील की तो ऐसे जो अपील करने के लिए जो फीज पे करनी पड़ती है तो सबसे पहले आप क्या करोगे मेजर हेड जो है आपका वो आइदर आप कमपनी रहोगे या स्टेटस आपका जो रहेगा एंटिटी का वो अदर देन कंपनी रहेगा इसे कहा जाता है major head तो major head में से अपना एक कोई भी select कर लेना आप either companies और उसके बाद अब आप देखोगे कि appeal fees नाम का कोई head हमारे minor head में नहीं है तो यह जो appeal fees है वो आपकी pay होगी self assessment tax के under ठीक है तो यह basic चीज आप याद रखना अगर आपको appeal की fees देनी है तो यहाँ पर depending on your entity tick mark कर देना company entity other than company जो भी होगी और यह जो code number 300 है minor head में यहाँ पर select करना और आपकी appeal की fees पे हो जाएगी ठीक है यह basic चीज है एक अलग point है यह याद रखना हमेशा and the amount is to be filled under others in details of payments तो तीन जगा पर आपको selection करना है major head select कर लो properly minor head हमेशा आपको self assessment tax याने code number 300 वाला select करना है in case of appeal fees और जो payment रहेगा आपका amount is to be filled under others in details of payments याने यह जो details of payment है यह वाला portion याने field number 10 यहाँ पर आपको इन सारे चीजों में कहीं पे भी information नहीं डालनी है जो अधर वाला field है यहाँ पे आपको amount डालनी है तो self assessment जब आप सेलफ आसे सॉरी appeal fees की जब आपको payment करनी है तो आपको हमेशा ITNS 280 यूज करना है major head में proper entity के हिसाब से tick mark करो और जो minor head है आपका उसमें हमेशा आपको self assessment tax ही select करना पड़ेगा और payment करते वक्त यहाँ पर others हमेशा others में ही आपको payment करना पड़ेगा फिर point number 5 क्या कहता है to deposit taxes appeal fees etc in respect of block period cases enter the first assessment year of the block period followed by the last assessment year of the period अब होता क्या है कि block period यह concept आपको समझना पड़ेगा यह क्या कहते हैं to deposit taxes और appeal fees etc in respect of block period cases block period याने एक साथ 2-3 साल की अगर आपकी cases लगती है उससे related आपको कोई tax pay करना है या appeal fees पे करनी है तो कैसा करोगे हर बार अलग-अलग चलान तो पे नहीं करोगे तो वहाँ पे आपको एक कोटा सा solution इन्होंने दे दिया है block period याने एक साल से ज्यादा के appeal या एक साल से ज्यादा याने 2-3 साल का tax pay करना है या फिर अगर आपके 2-3 साल की case scrutiny में लगी है तो उन 2-3 साल की appeal fees आपको अगर पे करनी है एक साथ तो आपके लिए option दिया है वह option कैसा है enter the first assessment year of the block period followed by the last assessment year of the block period for example if the block period is 1-4-1985-53-1996 याने जो block period है जिस period की cases लगी है वो अगर 1985 से लेकर 1986 तक है तो 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 almost 9 साल के cases अगर आपके लगते हैं तो ऐसे case में आप क्या करोगे नौ चालान भरोगे नहीं तो यह क्या कहते है कि आपका पहला first assessment year जो रहेगा उसका year आप डालोगे और last assessment year जो रहेगा उसका year आप assessment year में लिखोगे it would be entered as तो अभी यह 85 86 जो financial year रहेगा उसका assessment year क्या रहेगा 86 87 तो 80 1986 आपको लिखना है और 96 97 का जो 97 आखरी वाला है वो आपको लिखना है तो यहाँ पर अगर आप block period के बारे में tax pay करने हो या appeal fees भरने वाले हो तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे 1986 to 97 यह पूरे period का हम लोग tax pay करने वाले है यह हो गया आपका block period के बारे में information. For example, if the block period is 8 Char 1985 to 53 1996, it would be entered as 1986 to 97 in the space indicated for the assessment year. If taxes are being deposited, tick the self assessment that is 300 under the type of payment and fill up amount under tax while in respect of appeal fees enter the amount in others. तो दो तरीके से आप ITNS को यूज़ कर सकते हो tax type proper regular जो categories है minor head में वो payment करने के लिए या फिर appeal fees को payment करने के लिए तो यहाँ पर दो unique points आपके पास है point number 4 और point number 5 ठीक है यहाँ पर आपको ध्यान देना यह important चीज़ है तो I hope कि आपको point number 4 और point number 5 की जो technicalities है how to use this challenge in these two issues यह clear हो गई अगर clear नहीं है तो एक बार वीडियो आप पीछे करके फिर से देख सकते हो या आप अगर जब फुद से पढ़ोगे तो भी आपको समझ में आ जागा बहुत आसान प्रोविजन है यह ठीक है फिर point note number 6 क्या कहता है taxpayers may please draw or issue check or dds towards payment of income tax as under या अगर आप check से payment करते हो आपके tax का या फिर आप डीडी इस्तमाल करते हो अपने tax का payment करने के लिए तो चेक या डीडी के ऊपर नाम क्या लिखना है तो आपको नाम लिखना है pay name of the bank where the challenge is being deposited तो अगर आप SBI में deposit करते हो तो आपको लिखना पड़ेगा SBI जो भी उसका branch name होगा वो पे SBI दिस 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 account income tax इस तरीके से आपको payment करना पड़ेगा ठीक है यह भी simple चीज हो गई एक दम please use this challenge for depositing taxes type of payment mentioned overlays kindly do not use this challenge for depositing tax deduction at source याने TDS के लिए यह challenge use नहीं होगा यह invalid रहेगा अब यह भी important चीज है kindly ensure that the bank's acknowledgement contains the following तो जो भी आपको यह acknowledgement मिलने वाला है bank का यहाँ पर और यहाँ पर दो जगा पर bank का seal लगने वाला है ठीक है तो सबसे पहला जो है न आपको यह वाला जो है taxpayer counterfoil यह आपको जब आपका tax का payment हो जाएगा तब bank के record में या file में आपको यह वाला portion मिलने वाला है यहाँ पर आप bank का seal रहेगा और उस seal के उपर कुछ information है वह information आपको काम में आने वाली है जब आप अपना income tax का return file करोगे जब आप अपना income tax का return file करोगे after payment of tax तो आपको यह point number 123 यह तीनों information आपको अपने income tax return में code करनी पड़ती है तभी आपका income tax return complete माना जाएगा ठीक है otherwise complete नहीं माना जाएगा kindly ensure that bank's acknowledgement contains the following हमेशा जो bank से आपको payment का acknowledgement मिलेगा उसमें तीन डेटा हमेशा होना चाहिए पहला seven digit BSR code of the bank branch यह बहुत important होता है फिर date of deposit of चालान इस date month DDMMYY format में date होनी चाहिए deposit of चालान कौन से date को हुआ और number 3 चालान serial number यह तीनों चीजे जब आप अपने tax का credit claim करते हो अपने ITR में either TDA section में या फिर self assessment या फिर advance tax में तो आपको वहाँ पर यह तीन data provide करना पड़ेगा this is mandatory इन तीन में से अगर आपने एक भी data provide नहीं किया तो आपको tax credit नहीं मिलेगा ठीक है this will have to be quoted in your return of income तो ITR 1 से लेकर ITR 7 जो भी आपके लिए applicable होगा उसमें हमेशा आपको यह तीन चीजे बताने पड़ेगी अगर आपको आपके पे किये गए tax का credit चाहिए तो तो मित्रो यह था basic discussion regarding चालान number ITNS 280 अब इसमें भी आपको बहुत सारी बाते पता चली actual life में अगर आप physically कोई chartered accountant या कोई company आपको physically tax deposit करने भेशती आजकल digital payment ही हो जाता है लेकिन in case अगर आपको physically चालान deposit करने के लिए भेजा तो आपको पता होना चाहिए कि चालान किस तरीके से work out होता है और ITNS 280 में दो unique points है वो है point number 4 और point number 5 notes में point number 4 आपको कहता है appeal fees किस तरीके से payment करना है और point number 5 आपको कहता है कि block period का tax किस तरीके से आप pay करोगे या block period की appeal fees आप किस तरीके से pay करोगे तो यह पूरा का पूरा knowledge base है regarding ITNS 280 and this is the end of this video ठीक है मित्रो जाने से पहले एक छोटे से request चैनल को जरूर ढूंडिए subscribe करिए videos को देखिए share करिए और like जरूर करिए चलो अगले वीडियो में मिलते है इसी सीरीज में ITNS जो भी चाला नंबर रहेगा वो ठीक है मित्रो चलो बाबाए आई होप आपको ये videos काम में आएंगे during your article अभी तो हमारी शुरुवात है अभी हम लोगों ने शुरू किया है तो basic basic चीजे शुरू करेंगे फिर धीरे धीरे हम लोग और आगे बढ़ेंगे जो चीजे हमारे सीए फाउंडेशन सीए इंटरमीडेट और सीए फाइनल के syllabus में नहीं है जो किताबों में हमने नहीं पड़ा लेकिन हमारे Chartered Accountancy के फील्ड में applicable है जिसका knowledge हमें होना चाहिए ऐसे बहुत सारे वीडियो रिगार्डिंग इंकम टैक्स रिगार्डिंग जी एस टी रिगार्डिंग आपका Companies Act रिगार्डिंग आडिटिंग बहुत सारी चीजे आपके लिए आने वाली है धीरे धीरे इस चैनल के उपर तो इसी लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन एकदम सही समय पर मिल जाए चलो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय टेक केर पढ़ाई भी करना है और रिवीजन भी करना है रिवीजन इस मास्ट